नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel rj nursing academy पर। फ्रेंड्स, आज बात करने वाले NORCET 6 प्री एग्जामिनेशन से 2024 के मेमोरी बेस्ड आंसर की के बारे में बात करेंगे, जो कि 14 अप्रैल 2024 को कंडक्ट करवाया गया है। और ये Part-4 रहने वाला है, जिसमें लगभग मोस्ट ऑफ 100 क्वेश्चन सभी यहाँ पे इंक्लूड कर लिया जाएगा। और इसके अंदर लगभग सभी क्वेश्चंस का यहाँ पे बताया गया है 4 ऑप्शंस के साथ में। तो इसमें क्वेश्चंस का लैंग्वेज चेंज हो सकता है, बट मोस्ट ऑफ यहाँ पे करेक्ट आंसर आपको प्रोवाइड करने की कोशिश की जा रही है। तो क्वेश्चंस बात करते हैं 72 से, which of the following correct statement regarding measurement of the Guedel airway. तो गुडल एयरवे का जो मेजरमेंट है किस प्रकार से किया जाता है वो यहाँ पे दिया गया है। डायग्राम के माध्यम से आप इसको देख सकते हो, जिसमें चार ऑप्शंस यहाँ पे दिया गया है। फर्स्ट ऑप्शन है ala of nose and angle of mandible, second है corner of the mouth and angle of the mandible, third option है tip of nose and angle of mandible, और tragus of to angle of the mouth, और angle of mouth to angle of mandible. तो इसके अंदर जो राइट आंसर आप देख सकते हो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होने वाला है, जिसमें टिप ऑफ द नोज, जैसा कि आप देख सकते हो टिप ऑफ द नोज से angle of the mandible, mandible का जो एंगल है यहाँ तक इसको यहाँ पे करेक्ट प्लेसमेंट बताया गया है। Next question number 73, a prescription read phenytoin 0.2 gram, 0.2 gram phenytoin का प्रिस्क्रिप्शन दिया गया है, ओरली ट्वाइस ए डे दिया गया है। The medication label state that each capsules is 100 mg। तो प्रत्येक कैप्सूल जो यहाँ पे रहने वाला 100 mg का एक कैप्सूल्स रहने वाला है। The nurse prepare how many capsules to administer, तो कितना कैप्सूल्स यहाँ पे एडमिनिस्टर करने वाली है नर्स, तो इसका यहाँ पे 0.2 ग्राम को अगर मिलीग्राम में कन्वर्ट करना है तो 200 mg। Then यहाँ पे एक अवेलेबल कितना डोज है आप देख सकते हो, यहाँ पे अवेलेबल जो डोज है अपने पास में यहाँ पे 200 mg का है और अवेलेबल डोज 100 यहाँ पे रहने वाला है। तो इसको काटने के बाद में कितना आता है 2। ओके, तो इस प्रकार से आप 2 कैप्सूल्स यहाँ पे दे सकते हो। Next question number 74, where Duncan passage located. जो डंकन पासेज है वो कहाँ पे लोकेटेड है? राइट आंसर है अंडमान। ओके, जिसका आप यहाँ पे देख सकते हो डंकन मार्ग हिंद महासागर में एक जलमंडलग्रह मध्य है। यह दक्षिण अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में स्थित है। ये लगभग 48 किलोमीटर चौड़ा है। ये उत्तर आ, उत्तर में रटलैंड द्वीप और दक्षिण में लिटिल अंडमान को अलग करता है। तो इस प्रकार से ये एक जीके का क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। नेक्स्ट है question number 75, a person falsely claiming to have a special knowledge और स्किल। ये एक इंग्लिश से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, वन वर्ड वाला, जिसमें आप चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं। और राइट आंसर्स की अगर बात करें तो यहाँ पे राइट आंसर है चार्टलन। ओके, तो चार्ट चार्लटन इसका राइट आंसर है, जिसमें यहाँ पे दिया गया है कि चार्लटन का मतलब क्या होता है, धोखेबाज। धोखेबाज वह है जो अपने पास ज्ञान होने का दिखावा करता है और या नहीं। तो इस प्रकार से चार्लटन का जो यहाँ पे आ, हिंदी में अर्थ बताया गया है कि जिसके पास ज्ञान है बट वो दिखाने का ज्ञान नहीं है बट वो दिखाने का वहाँ पे नाटक करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 76 है, the Indian to beats the computers in the mathematically wisely is. तो इंडियन जो मैथमेटिकली जो इंडियन बीट कर चुका कंप्यूटर को, ऐसा कौन सा व्यक्ति है? चार ऑप्शंस आपके पास में रहने वाले हैं, जिसमें से राइट आंसर यहाँ पे शकुंतला देवी। ओके, शकुंतला देवी जो है यहाँ पे आप देख सकते हो, शकुंतला देवी क्या है, 4 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस से 21 अप्रैल 2023 तक इसका जीवन काल है, जिसमें Shakuntala Devi was an Indian mathematician या writer and mental calculators, popularly known as human computer. जो शकुंतला देवी है इसको ह्यूमन कंप्यूटर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 77, जो रीजनिंग से रिलेटेड आप देख सकते हो, there was the 5 red और 7 brown brown ball, 2 balls are selected one by one without replacement, find the probability that first is green and second is red. तो इस प्रकार से प्रोबेबिलिटी का यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, जिसमें राइट आंसर्स की अगर बात करें तो यहाँ पे सी जो 35 बाई 132 इसका राइट आंसर रहने वाला है। और इसमें आप देख सकते हो इसका रेशनल भी यहाँ पे दिया गया है, तो वन बाय वन करके आप इसको विजिट कर सकते हो। बहुत बड़ा क्वेश्चन पेपर ये रहने वाला है, जिसमें इसका राइट आंसर यहाँ पे thirty five by one thirty two यहाँ पे राइट आंसर दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है purpose of zinc in ORS. ORS के अंदर जो जिंक का पर्पज क्या रहने वाला है, चार ऑप्शन से यहाँ पे, जिसमें दो ऑप्शन यहाँ पे प्राप्त हुए हैं, जिसमें फर्स्ट रहने वाला to reduce the duration of the diarrhoea, diarrhoea को जो ड्यूरेशन है उसको रिड्यूस करना है, then to prevent dehydration, to increase absorption and decrease mortality. तो ORS के अंदर जिंक का जो यहाँ पे पर्पज है वो right answer option A, to reduce the duration of the diarrhoea, diarrhoea के ड्यूरेशन को यहाँ पे रिड्यूस करना ही इसका पर्पज रहने वाला है। नेक्स्ट है 79 नंबर, जिसमें which medicine will not administer in the treatment of the CSD in the lumbar puncture. Lumbar puncture के जो ट्रीटमेंट है इसमें कौन से मेडिसिन यूज नहीं की जाती है, एंटी इंफ्लामेटरी, एंटीबायोटिक्स, स्टेरॉइड्स और एनेस्थेटिक्स। तो राइट आंसर यहाँ पे option A anti inflammatory. Next है question 80, a 3 year old child is to be intubated, minimum how many ET tubes should be placed on the bed side. एक 3 साल का बच्चा है उसको इंट्यूबेट करना है, तो मिनिमम कितनी ईटी ट्यूब्स है जो बेड साइड में उसके पास रखना है, तो यहाँ पे राइट आंसर 3 रहने वाला है, जिसमें फोर नंबर, ओके, और फोर पॉइंट फाइव और फाइव नंबर। तो इस प्रकार से तीन ट्यूब यहाँ पे रखना है। फोर पॉइंट फाइव उसको लगना है, बट जो उसका एक नंबर नीचे एक पॉइंट ऊपर दोनों यहाँ पे रखना है, जिससे कि जो ट्यूब सूटेबल है वो वहाँ पे लगाना जरूरी है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 81 जिसमें दिया गया है कि जी थ्री, ओके, ग्रेविडा थ्री है, पेराइटी टू है, इन विच सिजेरियन भी यहाँ पे टू टाइम्स हो चुका है, तो रिस्क ऑफ यूटेराइन रप्चर कितना रिस्क उसका रहने वाला है, तो two to three percent, five to seven percent, ten to twelve percent और फोर्टी सिक्स परसेंट है। तो राइट आंसर यहाँ पे टू टू थ्री परसेंट इसका जो यूटेराइन रप्चर का रिस्क है वो रहने वाला है। Next question number 82, ET tube से 4.5 mm which size suction catheter use. साढ़े चार एम एम का ईटी ट्यूब है तो सक्शन कैथेटर कितने फ्रेंच का वहाँ पे यूज होने वाला है। तो चार ऑप्शन आपके सामने यहाँ पे दिए गए हैं। सबसे पहले ईटी ट्यूब का जो साइज प्लस कैथेटर का जो साइज वो देख लेते हैं, जिसमें यदि टू एम एम का ईटी ट्यूब है तो उसमें पाँच फ्रेंच का सक्शन कैथेटर यूज करना है, टू पॉइंट फाइव का है तो सिक्स फ्रेंच का, और थ्री एम एम का यदि ईटी ट्यूब है तो सेवन फ्रेंच का, साढ़े तीन का है तो एट फ्रेंच का, और चार का है तो यहाँ पे एट फ्रेंच का प्लस साढ़े चार का रहने वाला तो एट फ्रेंच का, और साढ़े चार से पाँच का यदि इसका साइज रहने वाला है तो यहाँ पे टेन फ्रेंच का यूज होने वाला है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हो जो इसका राइट आंसर है टेन फ्रेंच इसका राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है। जिसमें से बात करते हैं 83 के नम, बारे में, जिसमें वही क्वेश्चन है, सिक्स एम एम का एटी टू यहाँ पे दिया गया है। A patient admitted in the casualty ward and intubated with six M M endotracheal tube for the airway management which of the following suction catheter is use endotracheal suction. तो वही सिक्स एम एम की टी ट्यूब है जिसमें से कितने एम एम का सक्शन कैथेटर यहाँ पे यूज करना है, तो इसका जो राइट आंसर है वो ट्वेल्व फ्रेंच इसका राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट है question number 84, methods to prevent mucosal damage which suctioning while suctioning. तो कौन सा मेथड है जो प्रिवेंट करता है म्यूकोजल डैमेज को जब सक्शनिंग आप कर रहे हो। तो चार ऑप्शन है, continuous suction while withdrawing, continuous suction और during insertion do not apply the suction और ऑक्सीजनेशन। तो राइट आंसर यही ऑप्शन सी इसका रहने वाला है, जिसमें during insertion do not apply suction इसका राइट आंसर रहने वाला है। जब आप सक्शन करने वाले हो या ड्यूरिंग इंसर्शन, जब जो सक्शन कैथेटर है उसको आप इंसर्ट करते हो तो उस टाइम में सक्शन जो मशीन है उसको बंद करना है, then जैसे एंड पॉइंट आ जाता है और उसके बाद में सक्शन को आपको चालू करना है, जिससे कि उसमें गैग रिफ्लेक्स या जो भी उसमें प्रॉब्लम ना हो। Next question number 85, how much oxygen give to the asthma patient. Asthma patient को कितना ऑक्सीजन दिया जाता है, two litre per minute, five litre per minutes और एट लीटर पर मिनट्स। तो राइट आंसर यहाँ पे टू लीटर पर मिनट्स इसका राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 86 है, Guedel airway insertion is contraindicated in. तो बहुत सारे कैंडिडेट्स है उन्होंने यहाँ पे कॉन्ट्रा इंडिकेटेड को हटाया कि गुडल एयरवे किसके अंदर यूज किया जाता है, और कुछ कैंडिडेट्स ने बोला है कि इसको कॉन्ट्रा इंडिकेटेड उसमें क्वेश्चंस में पूछा गया है। तो दोनों प्रकार से मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले बात करते हैं Guedel airway insertion is contraindicated in, तो किस में कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रखा गया है, तो semi conscious patient, conscious patient और अनकॉन्शियस पेशेंट या ऑल ऑफ the above. तो गुडल एयरवे को कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रखा गया है, आप देख सकते हो यहाँ पे, जिसमें राइट आंसर यहाँ पे मैंने आपको बताया है बी इसका राइट आंसर है। कॉन्ट्रा इंडिकेटेड की अगर बात करें तो कॉन्शियस पेशेंट में कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, ओके। और अगर यूज करना गुडल एयरवे किस में यूज किया जाता है तो इसका जो एग्जैक्ट जो प्रायोरिटी वाइज राइट आंसर है अनकॉन्शियस पेशेंट। और semi conscious patient, semi conscious patient में भी इसको कभी कभी यूज कर लिया जाता है, बट जो अगर फर्स्ट प्रायोरिटी पूछा जाए तो इसका क्या राइट आंसर है, अनकॉन्शियस पेशेंट में गुडल एयरवे का यूज किया जाता है। कॉन्ट्रा कॉन्ट्रा इंडिकेटेड का तो राइट आंसर बी है, देन कॉन्ट्रा इंडिकेटेड को यदि आप हटा देते हो तो इसका राइट आंसर यहाँ पे अनकॉन्शियस पेशेंट आ जाता है। नेक्स्ट है question number 87, vital sign of the patient 103 degree, 103 degree यहाँ पे फीवर है, बीपी 140 बाई 90 है, heart rate 100 beats per minutes है, रेस्पिरेटरी रेट 25 ब्रीथ पर मिनट्स है, pain on the rating scales moderate pain rating 5, जिसमें से 10 में से यहाँ पे 5 रेटिंग स्केल्स यहाँ पे पेन का दिया गया है। तो most important priority should be given by the nurse which of the following parameters. तो आप देख सकते हो यहाँ पे सबसे जो इंपॉर्टेंट है बीपी यहाँ पे नॉर्मल है और हार्ट रेट भी यहाँ पे कुछ ज़्यादा नहीं है, रेस्पिरेशंस भी नॉर्मल दिया गया है, क्योंकि जो टेम्परेचर बढ़ा हुआ उसकी वजह से यहाँ पे सब कुछ वाइटल्स बढ़े हुए हैं। तो इसमें फर्स्ट प्रायोरिटी की अगर बात करें तो टेम्परेचर, पल्स, रेस्पिरेशंस और मॉडरेट पेन। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए टेम्परेचर्स को यहाँ पे इसमें प्रायोरिटी दिया गया है। Next question number 88, vital sign of patient 104 degree fever, BP 140 by 90, heart rate 110, respiration 30, most important priority of the nurses which will be parameter. कौन सा पैरामीटर या प्रायोरिटी वाइज रहने वाला है, तो टेम्परेचर, पल्स, रेस्पिरेशन और बीपी। तो इसमें भी वही है, टेम्परेचर 104 है, उसकी वजह से ही यहाँ पे बीपी थोड़ा बढ़ा हुआ है, हार्ट रेट थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, रेस्पिरेटरी रेट बढ़ा हुआ है। अगर टेम्परेचर को आप यहाँ पे मेंटेन करते हो तो ऑटोमेटिकली जो वाइटल साइंस है वो भी यहाँ पे नॉर्मल पैरामीटर्स में आ जाते हैं। तो इस प्रकार से इसमें भी टेम्परेचर को यहाँ पे प्रायोरिटी दी जाती है। नेक्स्ट है question number 89, core body temperature except है। तो कोर बॉडी टेम्परेचर किस किस में यूज किया जाता है, बट यहाँ पे जो एक्सेप्ट है यहाँ पे पूछा गया है, जिसमें oral temperature, temporal artery, rectum और यूरिनरी ब्लैडर। तो एक्सेप्ट का जो राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है आप देख सकते हो इसका option A oral, okay, oral इसका राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 90, जिसमें 28 year old female present with hirsutism, okay, and male like hairs on the body, which test should be do. 28 साल की एक ओल्ड फीमेल है जिसमें हिर्सुटिज्म हुआ है, जिसमें हिर्सुटिज्म का मतलब होता है male like characters, okay, male like characters जैसे कि उसमें दाढ़ दाढ़ी मुच्छी का आना, मतलब बियर्ड आना, और कुछ और भी सिम्टम्स है जो मेल लाइक आते हैं। तो उसमें कौन सा यहाँ पे टेस्ट किया जाता है? Serum FSH, serum LH, TVS, USG, serum progesterone. तो राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी सीरम एलएच इसका राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट है question number 91, when tablet crushing and give via NG tubes. एक टेबलेट को क्रश किया जाता है और एनजी ट्यूब के द्वारा उसको दिया जाता है। तो how many ML fluid taken for the administration of the this medicine. तो इस मेडिसिन को देने के लिए कितना एम एल फ्लूइड वहाँ पे यूज किया जाता है? फाइव टू टेन एम एल और ten to fifteen M L, twenty to thirty M L और थर्टी टू सिक्सटी एम एल। तो राइट आंसर है यहाँ पे option B C twenty to thirty M L इसका राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है। कुछ बुक्स के अंदर इसका आंसर thirty to sixty M L भी है, बट यहाँ पे अगर देखा जाए तो ट्वेंटी टू थर्टी एम एल इसका राइट आंसर है। एम्स क्या मानता है उसके बारे में बात करेंगे बाद में। नेक्स्ट है question number 92, patient reported leg pain yesterday which is radiating up to the calf. Patient tell to nursing stating that my foot is on fire. By this statement the nurse should understand the characters of the pain. तो इसके अंदर जो राइट आंसर आप देख सकते हो लोकेशंस, इंटेंसिटी और ड्यूरेशंस को यहाँ पे इंडिकेट करता है। तो इसका राइट आंसर यही रहने वाला है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 93 और वेरी प्लीजिंग टू इट। तो वेरी प्लीजिंग टू इट ये एक मतलब अनसब्जेक्ट जो नर्सिंग के अलावा जो सब्जेक्ट है उनसे क्वेश्चंस पूछा गया है, जिसमें चार ऑप्शंस यहाँ पे दिया गया है। तो राइट आंसर यहाँ पे देख सकते हो, इसमें एपेटाइजिंग जो है इसका राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 94 जो कि रीजनिंग से रिलेटेड है और इसमें स्टेटमेंट दिया गया है। क्वेश्चन से फर्स्ट स्टेटमेंट और सेकंड स्टेटमेंट दो देख सकते हो। फर्स्ट है a car accident occurs in a area. Second statement है police seal the area for the first half of the day. तो first half of the day तक उसको पुलिस सील कर देती है। तो इसमें चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं। फर्स्ट इज द कॉज और सेकंड इज द इफेक्ट है। देन सेकंड है फर्स्ट इज द इफेक्ट और second is the cause. First और second are the effect of the independent causes और फर्स्ट और second are the independent causes. तो इस प्रकार से इसका जो राइट आंसर है आपको ही देना है। ये क्वेश्चन पेपर आपके लिए ही रहने वाला है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 95 जिसमें वही स्टेटमेंट दिया गया है, malaria outbreak occurs in area, private practitioners closed their hospital in the area. तो इसके अंदर वही चार ऑप्शंस दिए गए हैं जिसमें आपको ही राइट आंसर इसको कमेंट्स बॉक्स में देना है।
Next question number 96, what procedures और articles should be done before intubation से कौन सा प्रोसीजर्स और आर्टिकल्स इंट्यूबेशन से पहले यूज किया जाता है? Paper breathing, hyperventilation before intubation और परफॉर्म सेलियक मैन्यूवर। तो राइट आंसर यहाँ पे option B hyperventilated before intubation इसका राइट आंसर यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट है question number 97, a patient on chemotherapy develop thrombocytopenia, which of the sign indicate in the patient. कौन से साइन उसमें इंडिकेट होने वाले हैं? कीमोथेरेपी का पेशेंट है, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया इसमें हो चुका है, तो ब्रूसिस और फीवर दो ऑप्शन यहाँ पे प्राप्त हुए हैं, जिसमें से राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए ब्रूसिस यहाँ पे रहने वाला है। Next question number 98, a patient is having calcium level 7 mg per deciliter, identify ECG changes seen in this patient. एक पेशेंट है जिसमें calcium calcium level 7 mg per decilitre है, तो उसमें ईसीजी चेंजेज यहाँ पे क्या आपको मिलने वाला है, मतलब हाइपोकैल्शियम वाला पेशेंट है जिसमें क्या सीरम कैल्शियम लेवल है, तो इसमें क्या ईसीजी चेंजेज आपको देखने को मिलेगा। T wave inversions, prolonged QT interval और प्रोमिनेंट टी वेव्स और पीक यू वेव्स। तो राइट आंसर यहाँ पर रहने वाला option B prolonged QT interval. Next है क्वेश्चन, तो इस प्रकार से 98 क्वेश्चंस के बारे में अपन बात कर चुके हैं। 99 और 100 नंबर का जो क्वेश्चन है मेरे को नहीं मिला है, तो दो क्वेश्चंस यहाँ पे रह चुके हैं। नेक्स्ट एक क्वेश्चन है जिसका पहले कुछ रॉन्ग आंसर वहाँ पे बता दिया गया था, जो कि रिव्यू किया गया है और उसको करेक्ट आपको बताया जा रहा है। WHO declare COVID nineteen as a public health emergency on, तो WHO के द्वारा कोविड नाइन्टीन को पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी कब घोषित कर दिया गया है? तो तेरह जनवरी दो हज़ार बीस, बीस जनवरी दो हज़ार बीस, तीस जनवरी दो हज़ार बीस और इकतीस जनवरी दो हज़ार बीस। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन सी तीस जनवरी दो हज़ार बीस इसका राइट आंसर रहने वाला।
इस प्रकार से वाला है।
टोटल 98 क्वेश्चंस के बारे में बात कर चुके हैं और कुछ फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। प्लस कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनमें अगर आपको आंसर में डाउट लगता है तो उसका भी आपको कमेंट्स करना है, जिससे कि उसका भी नेक्स्ट जो वीडियो उसमें उसका सोल्यूशन किया जाएगा। और जल्दी इसके कट ऑफ के बारे में भी आपको वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा कि किस प्रकार से इसका कट ऑफ रहने वाला है, क्या इसका कट ऑफ यहाँ पे जाने वाला है। तो फर्स्ट चैनल ऐसा है जिसमें से 98 क्वेश्चंस के बारे में इस चैनल के अंदर बताया गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे। धन्यवाद फ्रेंड्स।